मेरा नाम सोना है। मेरे लाख मना करने पर भी मेरे माता पिता ने मेरे साथ गद्दारी किया, क्योंकि उन्होंने किसी ने भी मेरी किसी से भी मेरी ज़बरदस्ती शादी तय कर दी थी। यह शादी मुझे बिल्कुल भी मंजूर नहीं थी। मैं बंगाल और शहर जैसे शहर में रहती थी, क्योंकि मैं एक कॉलेज में एक लड़की लड़की से प्यार करती थी, पर मैं अपने माँ बाप के सामने कुछ बोल नहीं पाई और आज मेरी शादी हो गई। मेरी किस्मत ही फूटी थी, ऐसा कहने में कोई हरकत नहीं। शादी हुई और मैं अपने पति के साथ ससुराल पहुँची। काफ़ी लंबा सफ़र था। छः घंटे के सफ़र के बाद मैं उसके घर पहुँची। दो तीन दिन में सारी पूजा विधि होने के बाद मैं अपने कमरे में बैठी हुई थी। सच कहूँ तो मैं अपनी हो वो किस्मत पर ही रो रही थी, कुछ कर भी नहीं सकती थी। थोड़ी देर बाद मेरा पति मेरे कमरे में आया। मैंने उसकी तरफ देखा तो वह मुझे अनपढ़ गंवार लगा। रंग उसका सांवला था। मुझे उस उसे देखकर ही एकदम से घिन सी आ रही थी। वह मेरे सामने आकर बैठ गया और गाल ही गाल में हंसने लगा। मुझे उनका देखना और हंसना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। मुझसे कहने लगा कि मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मुझे तुम्हारी जैसी सुंदर पढ़ी लिखी पत्नी मिली है। मुझे इतना गुस्सा आ रहा था कि मैं उसे तुरंत जवाब दिया कि और मेरी किस्मत इतनी फूटी है कि मुझे तुम्हारे जैसा अनपढ़ गंवार पति मिला। यह सुनते ही उसके चेहरे का रंग ही उड़ गया था। क्या कहती मैं, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। मेरे लाख मना करने के बाद भी मेरे माँ बाप ने मेरी ज़बरदस्ती शादी करवा दी। कहने लगे कि लड़का बहुत अच्छा है, खानदानी है, ज़मीन खेत बहुत है, खुद की खेती करता है, तुम सच में बहुत खुश रहोगी। पर क्या सुख सिर्फ खानदान और पैसा ही होता है? क्या मेरी कोई इच्छा नहीं है? मेरा मन भी नहीं है? क्या मेरा मन ना करता? नकारात्मक विचारों से भर गया था। मेरा मन मेरे शब्दों के विरोध में जा रहा था और मैं इस गुस्से में अपने पत्नी को अपने ही पति को सुनाए जा रही थी। मुझे उस पे उस पर बहुत गुस्सा आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि सारा गुस्सा उन्हीं के ऊपर उतारूं। इस पर राकेश कहने लगा कि सोना, तुम ऐसे क्यों बोल रही हो? सही कह रही हूँ मैं। तुम्हारी औकात तुम्हारी औकात नहीं है मेरे मुंह लगा लगने की। अगर तुम्हें लगता है कि तुम मेरी बराबरी कर सकते हो, यह तुम्हारी बहुत बड़ी बड़ी गलत फहमी है। तुम खुद का मुंह देखा है आईने में? ना तुम पढ़े लिखे दिखते हो, ना तो तुम सुंदर। पता नहीं मेरे बा माँ बाप ने तुम्हें क्या देखी, मेरी तो पूरी ज़िंदगी ही बर्बाद हो गई और मैं रोने लग गई। राकेश का क्या कहना कहा जाए, यह समझ नहीं आ रहा था। मैं रोती रोती उसने कहा कि एक लड़ मैं मैंने कहा कि एक लड़के से मैं प्यार करती हूँ, तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। मेरी सारी बातें सुनकर वह हैरान था, कहने लगा कि सोना, यह तुम क्या कहे जा रही हो, तुम होश में तो हो ना? हाँ, मुझे पता है मैं क्या कहे जा रही हूँ। मैं जिससे प्यार करती हूँ वह तुमसे कई गुना सुंदर है, पढ़ा है लिखा है, उसकी और तुम्हारी कोई बराबरी हो ही नहीं सकती। यह सुनकर उसकी आंखें भर आई और वह मेरे कमरे से बाहर चला गया। पर यह सच था कि मैं एक लड़के से प्यार करती थी। हम एक दूसरे से घंटों बातें करते थे और पढ़ाई पूरी होने के बाद हम लोग शादी करने वाले थे। आज मैं अपनी किस्मत पर बहुत रो रही थी। थोड़ी देर बाद जब राकेश कमरे में आया तो उसकी आंखें सूजी हुई थी, चेहरे पर पानी था। शायद वह बहुत रोया था और मुंह धोकर आया था। उसने बेड पर से चादर उठाई और नीचे चटाई बिछाकर सो गया। मैं अपने कपड़े बदली और सो गई। तीन दिन बीत रहे थे, ना मैं राकेश से बात करती, दिन ब दिन बीत रहे थे, ना मैं राकेश से बात करती थी और ना वह मुझे। मेरे उठने से पहले ही वह खेत पर चला जाता था और शाम को काफ़ी थक कर देर आता था। जब वह आता था कि पूरा पसीना में भीगा हुआ होता था, उसमें मिट्टी और गोबर की बदबू आती थी। मुझे बहुत घिन आती थी उसकी। मैं उसकी तरफ बहुत गुस्से से देखती और कमरे से बाहर निकल जाती। बाद में फिर वह फ्रेश होकर बाहर आता। मेरी एक ही मजबूरी थी कि मुझे सब के साथ बैठकर शाम को खाना खाना पड़ता था। सभी लोग एक साथ खाना खाते थे और जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं था। शादी के बाद मैं एक ही रोटी खाती और उठकर अपने कमरे में चली जाती थी। शायद राकेश के समझ में आ गया था कि वह मुझे मेरे सामने खाना नहीं खाती है, इसलिए वह खुद एक ही रोटी खाकर उठ जाता था। तब से मैं पेट भर कर खाना खाने लगी। वह दिन भर खेत में काम करता था और देर शाम तक घर लौटता था, इसलिए उसे तो पेट भर खाना चा, खाना चाहिए ही था। मेरी समझ में नहीं आता था, पर मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि वह पेट पेट भर खाए या ना खाए। तो बस दिन भर अपनी फूटी किस्मत को लेकर सोचती रहती थी, पर मेरा प्यार अमित के बारे में सोचती रहती थी। मेरे पास जो फ़ोन था वह शादी से पहले ही मेरी माँ मुझसे ही ले ली, छीन ली थी, क्योंकि इस गांव में औरतों को फ़ोन इस्तेमाल नहीं कराया जाता। मुझे अमित की बहुत याद आती थी, इसलिए मैंने अपनी शर्म छोड़कर राकेश से उसका फ़ोन मांगा और कहा कि मुझे अमित की याद आ रही है, बात करनी है मुझे। उस राकेश मेरी तरफ हैरान तरफ हैरानी से देखने लगा। मैंने उसके हाथ से फ़ोन छीना और अमित का नंबर डायल किया। मैंने अपनी सारी शर्म छोड़ दी और मैं राकेश के सामने ही अमित से बात कर रही थी। अमित अमित बेचारा भी बहुत परेशान था। मैंने रोते रोते उसे अपना सारा हाल बता दिया था। राकेश।
चादर ओढ़ रखी थी और चटाई पर लेटे लेटे सो गया। अब यह मेरी रोज की दिनचर्या हो गई थी। मैं रोज अमित से रात राकेश से के ही सामने बात होती थी। अमित सभी अभी भी मुझसे शादी के लिए राजी था। एक दिन फ़ोन में नेटवर्क नहीं था, इसलिए मैं बात करते करते बाहर आ गई थी। घर के सभी लोग सो गए थे, राकेश भी सो गया था। मैं अमित से बात कर रही थी कि उतने में मेरे जेठ आ गए और मुझे मेरा फ़ोन छीन लिया और कहने लगी कि तुम्हें कोई शर्म नहीं है, है भी या नहीं? पति के होते हुए भी तुम पराए मर्द से रिश्ता रखती हो, थोड़ी भी शर्म नहीं आती क्या तुम्हें? मेरे मेरे जेठ ने शायद सब कुछ सुन लिया था। मुझ पर वह जोर जोर से चिल्लाए जा रहे थे। धीरे धीरे सभी कमरे से बाहर आ गए थे और राकेश भी आंखें मलते हुए बाहर आया और कहने लगा कि क्या हुआ, क्यों चिल्ला रहे हो? उस पर मेरे जेठ ने सब कुछ साफ साफ सभी को बता दिया था। सब मेरी तरफ देखते देखे जा रहे थे और मैं बहुत घबरा गई थी, पर बाद में खुशी भी हुई कि चलो अच्छा है, अब सब सच सबको सच पता चल गया तो मुझे मायके भेज देंगे और पापा भी मुझसे परेशान होकर अमित से मेरी शादी करवा देंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। राकेश ने तुरंत ही मेरी तरफदारी करने लगा कि तुझे अपनी पत्नी पर मुझे अपनी पत्नी पर पूरा भरोसा है, वह अपनी सहेली से बात कर रही होगी, उसने पहले ही मुझे सब कुछ बता दिया था। ऐसा कहकर उसने सबको चुप कर करा दिया। सब अपने अपने कमरे में चले गए थे। राकेश भी अपने कमरे में चला गया, पर मुझे उस पर बहुत गुस्सा आ रहा था। मैं गुस्से में ही उसके पीछे चली गई और गुस्से से उसे कहा कि क्या ज़रूरत थी बड़कपन दिखाने की, अगर सभी को सच पता चल जाता तो अच्छा ही होता ना, कम से कम मैं अपने मायके तो चली जाती और मम्मी पापा ने इजाज़त के कारण मेरी शादी अमित से करा दी होती, तो मुझे क्यों नहीं छोड़ देते। वह बोला कि अगर मैं तुम्हें छोड़ भी दूंगा तब भी मैं तुम पर आपसे सहन नहीं कर सकता। तुम्हारी मम्मी पापा की इज्जत मेरी इज्जत है। अगर वह लड़का मान सम्मान के साथ तुम्हें स्वीकार करने के लिए राजी है तो मैं खुद तुम्हें उसके पास दो चार दिन में ले चलूँगा। मैं तुम्हारे आप उतने ऊपर ले ले लूँगा और तुम्हें तुम्हारे घर छोड़कर तुम्हें तलाक के कागजात भिजवा दूंगा। बाद में तुम उससे शादी कर लेना और अपनी ही गृहस्थी में सुखी रहना। यह सब सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई। पहली बार मैंने अपने पति से उसके लिए सहानुभूति सुनी हुई थी। पर अगले ही पल में उसने बाहर आई और अमित का फ़ोन लगाकर उसने सब कुछ बता दिया। अमित भी यह सब सुनकर बहुत खुश था और मुझसे कहने लगा कि तुम पहले शहर आ जाओ और अपने पति को तलाक दे दो, हम यहीं कोर्ट मैरिज करेंगे, फिर तो तुम्हारे माता पिता को हमें अपनाना ही होगा। मैंने हाँ कह दिया और उसे उसके घर का पता ले लिया। तो दो दिन बाद मैं और राकेश अमित के दिए हुए पते पर पहुँचे। अमित के घर पहुंचकर मैं राकेश से कही कि अब तुम जाओ यहाँ से और घर जाकर मुझे तलाक के कागजात भिजवा देना। अब तुम्हारा और मेरा कोई रिश्ता नहीं है। अब मैं अमित के साथ शादी कर लूँगी। तब राकेश कहने लगा कि ठीक है, मैं जाता हूँ और तीन चार दिन में तलाक के कागजात भिजवा दूंगा, खुश रहना दोनों। चलता हूँ मैं। अमित का दरवाज़ा बजाया और दरवाज़ा अमित ने ही खोला। घर में कोई भी नहीं था, पर उसने तो कहा था कि अब वह सभी के साथ साथ रहते, एक साथ रहते हैं और शादी के लिए सभी राजी हो गए हैं। जब मैं उसके उससे पूछा तो कहने लगा कि सभी गांव में गए हुए हैं। बाद में हमने बहुत बातें की और फिर हमने एक सेल्फी भी ली, वह उसने सभी को भेज दी थी। मैंने पूछा तो कहने लगा कि घर वालों को तुम्हारी फ़ोटो भेजा है और वह बाथरूम में चला गया। उसका फ़ोन वहीं टेबल पर ही रखा हुआ था और उसे पर मैसेज की रिंग बजी, इसलिए मैंने उसे फ़ोन को उठाया और देखा तो उसमें लिखा था कि माल बहुत अच्छा है, कितने में पड़ेगा, मैं सिर्फ दो लाख की ही, ही दूंगा। यह पढ़कर तो मेरे पैरों तले ज़मीन ही खिसक गई। मैं बहुत डर गई, एकदम मेरा दिमाग काम करने बंद कर दिया नहीं था। मैं पैसों से वैसे ही नॉर्मल होकर बैठ गई, वैसे ही वैसे नॉर्मल होकर बैठ गई। हमने फिर थोड़ी बातें की और फिर वहीं मुझे वहीं बिठाकर किसी काम से बाहर चला गया। मैं तुरंत अपनी बैग उठाई और वहाँ से निकल पड़ी। मम्मी पापा के पास तो मैं जा नहीं सकती थी, इसलिए मैं राकेश के पास मतलब अपने ससुराल पहुंची। मुझे देखकर राकेश हैरान था, कहने लगा कि अब क्यों आई हो, कहा था ना मैं कि तीन चार दिन में तलाक के कागजात भिजवा दूंगा। मैं रात होती ही उसे सारी बात बताए बता दूंगी। सब सुनकर वह कुछ नहीं बोला, चुप रहा। आज उसके सामने मुझे अपराधी जैसा महसूस हो रहा था। रात में हर रोज की तरह उसने चटाई और चादर उठाई, बिछा लिया और नीचे बिस्तर बिछाने लगा। आज रात भर मुझे नींद नहीं आई, मैं बस रोए जा रही थी। मैं राकेश के साथ कितना बुरा व्यवहार किया, बस वही सब आंखों के सामने आ रहा था। थोड़ी देर बाद अमित का फ़ोन आया, पर मैंने उसका फ़ोन भी नहीं उठाया और उसे ब्लॉक कर दिया। सुबह हुई तो देखा राकेश कमरे में नहीं था, पर मुझे उसे अपने किए की माफ़ी मांगनी थी और उसे पति के रूप में स्वीकार करना था, क्योंकि मुझे अपने अब पता चल गया था कि उस जैसा प्यार मेरे चिंता कोई भी नहीं कर सकता। मुझे समझ आ गया था कि इंसान की असली सुंदरता उनके उसके बोलने, उसके व्यवहार से पता चलती है, ना कि सिर्फ सुंदर दिखने में। और सच में मेरा राकेश मन से बहुत सुंदर था। अब मैं उससे प्यार करने लगी थी और उसकी राह भी देख रही थी। शाम को जब वह घर आता तो मैंने उससे माफ़ी मांगी और बहुत रोई।
पर वह एक शब्द नहीं बोला। उसने मुझे कुछ कागजात दिए और बोला कि यह कुछ पेपर से पढ़कर साइन कर देना। मैंने कहा कि मुझे तलाक नहीं चाहिए, मुझे अपनी गलती महसूस हो गई है और इसके लिए मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ। मैं प्यार करने लगी हूँ तुमसे कुछ और हमेशा के लिए तुम्हारे साथ ही रहना है। राकेश कुछ नहीं बोला और चुपचाप वहाँ से चला गया। मैं फूट फूट कर रो रही थी और सोचा कि जब राकेश कमरे में आएंगे तो उसे माफ़ी मांग लूँगी और वह ज़रूर मुझे माफ़ कर देगा। रात में जब वह कमरे में आया तो वही फिर से वह चादर और चटाई लेकर सोने चला, पर मैंने उसे वही रोका और उसके पैर पकड़ लिया और फिर से माफ़ी मांगने लगी। तब वह कहने लगा कि अगर तुमने वह पेपर्स पढ़े होते तो ऐसा नहीं रहती, नहीं करती। उसने वह पेपर्स उठाया और मुझे दिखाई। वह पेपर्स दरअसल ज़मीन के थे। उसने अपनी ज़मीन मेरे और अपनी माँ के नाम कर दिए थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि एक इंसान कैसे इतना अच्छा हो, कैसे हो सकता था। पर मैं भी यह भी नहीं सोच, क्या मैं सोचे जा रही थी कि आखिर यह मेरे नाम पर ज़मीन क्यों कर रहा है। जब मैं इन सब के बारे में पूछा तो वह कहने लगा कि दो तीन दिन के लिए मैं शहर जा रहा हूँ, आकर फिर तुम्हें सब कुछ बताता हूँ। उसने उन पेपर्स पर मेरी साइन ली और सुबह सुबह शहर के लिए निकल चला चल दिया। मैंने दो तीन दिन राकेश की राह देखी पर वह नहीं आया। आखिर मैं वे पांचवें दिन उसकी मृत शरीर उसका एक दोस्त लेकर आया। घर में चीख पुकार मच गई। यह देखकर तो मैं बेहोश ही हो गई, क्योंकि मुझे यह सहन नहीं हो रहा हो सका। जब मुझे थोड़ा होश आया तो मैं ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। तब उसका दोस्त बताने लगा कि उसे कैंसर हो गया था। कुछ दिनों में तो कुछ तो उसके दिमाग में चल रहा था। वह परेशान दिख रहा था, पर उसने मुझे बताया नहीं। वह अंदर ही अंदर घुट रहा था और इस दौरान पता चला कि उसे कैंसर हो गया है और आज वह हमेशा हमेशा के लिए हमें छोड़कर चला गया। यह सुनते ही मैं ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। मुझे अब लगने लगा था कि यह सब मेरी वजह से हुआ है, मैं इन सब के लिए जिम्मेदार हूँ। मैं एक हफ्ते बाद मेरी सास ने मुझे एक चिट्ठी दी और कहने लगी कि यह राकेश के दोस्त ने दी है, उसे राकेश ने कहा था तुम्हें देने के लिए। दो दिन बाद मैंने अपनी सास से पूछा कि राकेश को तो पढ़ना लिखना नहीं आता था ना, फिर उसने चिट्ठी कैसे लिखी? तब मेरी सास कहने लगी कि तुझे किसने कहा राकेश पढ़ा लिखा नहीं था, वह एमबीए पास था। आगे मैं कुछ नहीं कहा, क्योंकि मैंने कुछ नहीं पूछा, क्योंकि राकेश को जानने की कोशिश मैं कभी की ही नहीं थी। मैं बिना कुछ कहे वहाँ से अपने कमरे में आ गई। उसे चिट्ठी में लिखा था कि सोना, शादी के दिन जब मैं तुम्हें दुल्हन के जोड़े में देखा था मैं तुम्हें देखते ही रह गया, बहुत सुंदर लग रही थी तुम और उस वक्त मैं तुम्हारे प्यार में पड़ गया। और हाँ, मैं पढ़ा लिखा हूँ, मैं शहर में एमबीए किया था, पर पापा ने मुझे वचन दिया था कि मैं उनकी ज़मीन को कभी बंजर ना रखने दूँ, ना रहने दूँ। मुझे जॉब करने की इच्छा भी थी, पर जीत के आगे मैं अपने सपनों को दरकिनार कर दिया था। पर जब शादी की रात तुमने मुझसे कहा कि तुम किसी और लड़के से प्यार करती हो तो मैं अंदर ही अंदर पूरी तरह से टूट गया था। मैं कभी रोया नहीं था, पर जब तुम मेरे फ़ोन से मेरे सामने किसी लड़के से ऐसी बातें करती जिसे सिर्फ पति होकर मेरा अधिकार था तुम पर, तो मैं खेत पर जाकर रोता था और जिस वजह से यही सब सोचते सोचते मुझे कब और कैसे कैंसर हो गया मुझे पता ही नहीं चला। मुझे यह पता चलता तो मैं तुरंत ज़मीन तुम्हारे नाम कर दिया ताकि तुम्हें कोई परेशानी ना हो। और हाँ, अब तुम आज़ाद हो, चाहे जिससे शादी कर सकती हो। यह सब पढ़ते ही मैं ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। आज मेरी उम्र चालीस साल की हो गई, आज भी मैं उसी की यादों के सहारे और राकेश की विधवा के नाम से जी रही हूँ। मैं उनसे बहुत प्यार करती थी और बस अभी अभी उनकी चिट्ठी पढ़कर रखी है। मैं नहीं चाहती कि मैं नहीं चाहती थी कि मैं दूसरों के साथ शादी करूं और कोई मुझे कोठों की वैश्या बनाकर इधर उधर नचाए और मुझे पैसों के लिए इधर से उधर दूसरों के हाथ बेचता जाए। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं राकेश की पत्नी ना सही, उसकी विधवा बन के ही मैं जी लूँगी। ज़िंदगी भी मुझे राकेश ने कैसे जीना है मुझे सिखा दिया था। साथियों, सुंदर चेहरा देखने से अच्छा है कि हम सुंदर मन पहचान न सीख लें। असली सुंदरता वह यह बाहर से ना होकर दिल से होती है, नहीं तो सुंदर चेहरे के पीछे ज़िंदगी भर पछताना पड़ेगा। जैसे मैं राकेश की पत्नी सोना उसकी विधवा बनकर आज जीवन भर में पछता रही हूँ। दरअसल अब मेरी उम्र हो गई है साठ साल की। धन्यवाद। अगर स्टोरी अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching this videos. धन्यवाद।